लोकतंत्र के चोथे स्तंब्र को अपनी सक्षम पत्रकारिता के माध्यम से जिन गिने चुने लोगोंने एक उंचाई प्रदान की उनमें डौक्टर नंदकिशोर जी त्रिखा का नाम बड़े आदर से लिया जाता है बीएस्सी के बाद राजनिती शास्त्र से में पीएचडी और यूके से फेलोशेफिन एडवांस जर्नलिजम की डिगरी प्राप्त डौक्टर नंदकिशोर त्रिखाजी ने इस ख्षेत्र में महारत हासिल की है एक वरिष्ठ संपादक, स्तंभका तथा लेखक के रूप में डौक्टर त्रिखाजी ने पत्रकारिता जगत में कई नये आयाम गड़े हैं भारतिय पत्र पत्रिकां में लेखन के साथ साथ कई विदेशी पत्र पत्रिकां से आप जुडे रहे हैं उनके 6500 से आधिक विचार एवं शोधपुर्ण लेक, हिंदी तथा अंग्रेजी के राष्ट्रिय एवं अंतरराष्ट्रिय पत्र पत्रिकाओं में प्रकाशित हुए है। आपने सन 1963 से लगभग 29 वर्षों तक टाइमस समोह के अग्रणी समाचा नवभरत टाइमस में बतोर संपादक अपनी सेवाएं दी। इस दवरान पत्रकाशिता के कई जिम्मेवारियों को बखुबी निभाया। आपने हिंदुस्तान समाचा न्यूज एजेंसी के चैर्मन संपादक के पत को सुशोभीत किया है। इसके साथ ही साथ देश के प्रतिष्ठित विश्व विद्यलयों के पत्रकारिता संकाय में बतोर विजिटिंग प्रोफेसर पठन पाठन से भी चुड़े रहे। लंदन के थॉम्सन फाउंडेशन की फेलोशिप प्राप्त करते हुए आपने पत्रकारिता का अपर डिपलोमा किया। और ब्रुसेल्स बेल्जियम से प्रकाशित होने वले वर्ल्ड पार्लमेंट्रियन जर्नल के भारत एवं दक्षिन पुर्व एशिया अनुभाग के संपादक पत की गरीमा को भी विभूशित किया है। जो स्रमजीवी पत्रकार है इन पत्रकार के साथ जिस प्रकार से रहते हैं और उनके साथ जो शिक्षा देरे का प्रयास करते हैं वह एक बहुत ही सरानी ऐसी बात मेरे मन में सुधवर रहती है। केवल 22 साल की उम्र में पत्रकारिता के क्षेत्र में कदम रखते हुए नेपाल में विदेशी सम्वादाता के रूप में कार्या किया। तत पस्चा National Union of Journalists और Journalist Welfare Foundation की अधिक्षता कुछ वर्षों तक की विशेशक्य समीती सदस्य के रूप में पत्रकारिता पाठे क्रमों के निर्धारण में आपने अपना बहत्व पुर्ण योगतान दिया है। आदर्श पत्रकारिता और कूशल चुनावी विशलेशक के रूप में आपने अपनी विशेश पहचान कायम की है। पत्रकारिता के कई विधाओं के साथ साथ आपने पाकिस्तान, चीन, कश्मीर, उत्तरपुर्वा और पंजाब से सम्मंधित कई महत्व पुर्ण राजनीति घटनाओं और युध्ध की रिपोर्टिंग की है। पत्रकारिता से सम्मंधित आपने कई पुस्तके लिखी हैं, जिन में से कुछ पाठ्यक्रमों का हिस्सा बन चुकी है। इन पुस्तकों को कई महत्व पुर्ण पुरसकाराओं से नवाजा गया है। आपकी कलम से साकार भारतिय संसत पर आधारित पुस्तक की समक्षा भूतपुर्व प्रधान मंतरी इंद्र कुमार गुजराल तथा वरिष्ठ संपादक बीजी वरगीस ने टाइमस ओफ इंडिया में की थी। जो काफी चर्चित रही। देश के प्रतिष्ठित माखनलाल चतुरविदी विश्व विद्याले में पत्रकारिता संकाय के अध्यक्ष के रूप में आपने अपनी एक मिसाल कायम की है। आपकी सक्षम और कुशल कलम से पत्रकारिता से सम्मन्दी 14 किताब संगरहों का संपादन और 15 किताबों का संवराचनात्मक धाचा साकार हुआ है। तमाम तरह के रिपोर्ताजों में आपने श्रमजीवी पत्रकारों के लिए भी काम किया वह काफी प्रशंसनिय रहा। तो नवत्थान करना एक बड़ी समस्या एक चालेंज उनके साथ था। उस चालेंज को बड़ी बहुत कठिनाई के समय में उन्होंने निभाया है। और आज हिंदुस्तान समाचार एक नैशनल न्यूज एजनसी इस नाम से पुना एक बार और खड़ी हुई है। उसका बहुत सा स्रेय मानने श्रीकाजी के साथ मानने त्रिखाजी को भी दाता है। राश्ट्रिय एवं अंतरराश्ट्रीय स्तर पर पत्रकारिता के अलग जगाने वाले डॉक्टर त्रिखाजी को कई मान सम्मान एवं पुरसकारों से नवाजा गया है। जिन में से प्रमुख है। इत्यादी का समावेश है। इनके अलबा कई प्रतिश्टित संसाओं द्वारा भी आपको सम्मानित किया गया है। प्रकार यह स्वतंतर रूप से कारे करें। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो शासन हो इस शासन के साथ या पॉलिटिकल पार्टी के साथ उनका ज्यादा घनिष्ट संबंद न रहे। उनका जो प्रेशर आएगा उनका दबाव जाएगा इस दबाव के कारण कोई अपनी नीती बदल दे और कोई समाचार बदल दे इस प्रकार का वेवार उनको कभी मानने नहीं था। डॉक्टर तरिखा जी एक ऐसा बहु आयामी व्यक्तित्व है जिनके बारे में जितना कहा जाए कम है। संख्शेप में कहे तो आसमान की उन्चाई वही पास सकता है जिसके पैरों के नीचे माटी की पकड मजबूत होती है। पत्रकारीता जगत में आदर्शवत रहे बापुराव जी लेले की स्मृती में उन्हीं की तरह शूचिता बधा आदर्श पत्रकारीता करते हुए अपना विशेश मकाम कायम करने वाले वरिष्ठ पत्रकार डॉक्टर नंद किशोर जी त्रिखा को पत्रकारीता में जीवन गवरव सम्मान प्रदान करते हुए राष्ट्रिय पत्रकारिता कल्यान न्यास अपने आपको गवरानवीत महसूस करते हुए